हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल अब्दुलेड्यूकेर तो फ्रेंट्स आज ही इस वीडियो में आपको स्टैनेट्स एट इंग्लिश का चैप्टर नमबर 4.4 रामा नूजन इस चैप्टर के कोश्चन और डांसर देने वाला हो तो फ्रेंट्स अभी तक आपने मेर इस चैनल अब्दुलेड्यूकेर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप इसे जरूर सब्सक्राइब कीजिए और फ्रेंट्स बेल आइकॉन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको अमारे ऐसे ही लेटिश वीडियो उसकी अपडेट तो चलिए फ्रेंट्स अभी इस दो अनॉलेज ऑफ मैथमेटिक्स यूजड एट स्कूल लेवल और कॉलेज श्लाश यूनिवर्सिटी लेवल ने इम तो यह पॉइंट्स दिये गहा है इसके बेसिस पर आपको आंसर लिखना है फ्रेंट्स कॉशन नबर टुए है उस देखलेज यहां से यहां से यहां तक है फ्रेंट्स इन तीनों के आंसर देखलेज बीज यह फ्रेंट्स आप आप हम आ जाते हैं अपने कुशन आंसर पर कॉशन नबर वर है रीट the following passage carefully and complete the activities activity one is simple factual activity complete the following तो आपको यह complete करना है sentences को के answer directly आपको दिये हैं तो friends अभी हमारा जो पैसेज्ज यहां से start ओक और यहां खतम होगा जो भी बीच के वर्ट्स आये हैं difficult words के मिनिंग्स वह देख लीजे आप अभी हमारी है इदर activity 2 complex एक्टिविटी से वाई फॉस्ट है रामानुजन्स लाइट बोर्ड एंड इरिटियेटेड हाडली एड फॉस्ट इसका अंसर देख लीजिए यहां से आपका अंसर स्थार्ट होगा फ्रेंड्स और फ्रेंड्स यहां पर आपका अंसर यह वाला फॉस्ट करदमा फ्रेंड फ्रेंड्स क कोशिन देख लीजिए और उसका अंसर उसकी नीचे दिया है बो भी देख लीजिए अभी फ्रेंड्स एक्टिविटी ग्िविटी परं वेकोबली फॉस्ट ही my relaxed आ यह ए फॉलिवर् थर्ड वाला वर्ड और फॉर्थ वाला वर्ड तो चारो को हमने यूज किया है वर्ड स्लाश फ्रेस को इसमें से एक फ्रेस है बाकी वर्ड्स है तो वो देख लिजी उनके आंसर अभी फ्रेंट सेकेंड है इसकान से देख लिजी जो अंडर लाइन किया है वो एक में नाउन जैसे यूज किया है सेम वर्ड को और एक में वर्ड जैसा तो फ्रेंट्स एक्टिविटी फोर है हमारी एक्टिविटी बेस्ट अं कॉंस्टेक्शल ग्रामर इसके आंसर आप देख लिजी है इधर आपको सेंटेंस दिये हैं और इसके आंसर दिये हैं टाइपस ऑफ सेंटेंस कौन सा है पहले कॉंस्टेक्स है फिर सिंपल दिया है फिर कंपाउंड है अब भी एक्टिविटी फाई है परसनल रिस्पॉंस वाट कॉलिटीज ओफ रामा नूजन दस दस दिस एक्स्ट्रेक्ट ब्रिंग आउट इसका अंसर यहां से यहां तक है फ्रेंस तो फ्रेंस कोश्चन नमबर टू है रीड फॉल्विंग पैसेज क्याफुली और कंप्लीट दे अक्टिविटीज ओके फिर्स्ट इस सिंपल फैक्ट्वल अक्टिविटी कंप्लीट दे फॉल्विंग तो यह चीज़ों को कंप्लीट करना है आपको ओके तो अंडर लाइन साथ मेनिंग सब देख लीजिए तो फ्रेंस एक्टिविटी टू है कॉंप्लेक्स वैक्ट्वल अक्टिविटी फिर्स्ट है वाट वर्ट वेर्द टू ड्रॉबैक्स इंदे रामानुजंस करियर इसकांसर देख लीजिए यहां से यहां पर स्टार्ट होका और यहां पर हो जाएगा सब्सक्राइब कोशन के और संसाय हां से यहां तक है और फेंस को चहुंस यहां पर सप्राइस्ट अवरीवन ओं ओड़नेंग कि यहां से यहां तक है इसकांसर देख लीजिए फ्रेंस फॉर्थ हैं यहां से यहां तक इसकान से देखनी जिए तो फ्रेंट्स एक्टिविटी तरी है हमारी एक्टिविटी बेस्ट ओन वेकॉबलरी तो फ्रेंट्स कोशन नमबर बन है हमारा मेक पैर्स अफ सेंटेंस अफ यूर ओन एक में आपको नाउन जैसा यूज करना है और एक में आपको वर्ब जैसा यूज करना है और इधर आपको टोटल दो वर्ड दिया है तो आपकी कितने सेंटेंस बन जाएंगे चार सेंटेंस बन जाएंगे और वही वड़ाय हैसा उस और यहीं आप परबर य। फॉर्म है जिसको जासा है दर फर्स वाले सेंटन्स में वह देख लिजिए और सेकेंड वाले सेंटन्स में हम ने वर्ब जैसा यूज चैनलने है अंसर देख लिए जीनियुस डिफेक्स एजुकेशन बायोग्राफर यह नाउंस है तो फ्रेंट्स, activity for activity based on conceptual grammar फ्रस्ट है, identify whether the following sentences are simple compound or construct, तो ये इदर sentences दिये हैं दो और उनके answers भी दिये हैं, first वाला simple sentence है और second वाला compound sentence है, ओके फ्रेंट्स, अभी second है, underline the finite verb in the following sentence, तो ये sentence आपको पूरा बड़ा वाला सेंट्स दिया है, इसमें से finite वो आपको ही सिर्फ आपको underline करना है तो जो underline किया है वो आपको directly answer है अभी friends आपकी activity 5 है personal response Do you believe in superstitions? इसका answer यहां से पुरा यहां तक है continue रहेगा next page में और यहां पर खदम हो जाएगा इसका answer friends Question number 2 है Read the following passage carefully and complete the activities Activity 1 है simple factual activity Write if the following statements are true or false True or false बताना 4 statements है उनके answer सिधर आपको दिये हैं आप देख सकते हो Friends अभी आप पैसेज देख लीजिए तो पैसेज तो यहां आपका पैसेज स्टार्ट होगा और यहां पर खदम होगा friends और जो भी इसमें मिनिंग्स आप देख लीजिए तो फ्रेंस activity 2 है complex factual activity इसका answer देख लीजिए यहां से यहां तक है अभी फ्रेंस कोशन नबर 2 देख लीजिए आप तो फ्रेंस कोशन नबर 2 जो है हमारा वो है से वाई आपको रीजन बताना है फ्रेंस है यहां तक आपको दिया है है फ्रेंस देख लीजिए आप सेकेंड कोशन देख लीजिए फ्रेंस अब सेकेंड कोशन सेकेंड है है हैंडी कोस्टीचिंग रामा नुंजन अन अन यूजिव एक्स्पिरियंस इसकांसर यहां से यहां थाक है तो फ्रेंस activity 3 है हमारी activity based on vocabulary फॉर्स्ट यूज़ फॉलविंग वर्ड्स लास्ट फ्रेंस तुमें इन एक सेंटेंस ऑफ्रेंस ओफ्रेंस तो आपको यह वर्ड्स यूज़ करने आपके सेंटेंस बनाने के लिए तिन वर्ड्स दिया है एक वर्ड्स दिया है और एक फ्रेंस दिया है फ्रॉस््ट है मतलब यह वाला नाउन जैसा यूज किया है वर्ड को और सेकेंड में वही वर्ड को रिपोर्ट को हमने वर्ब जैसा यूज किया है डिपोर्टेड ओके एक्टिविटी फूर है एक्टिविटी बेज्ट ऑन कॉंस्ट्रक्शल ग्रामर ओके फॉस्ट है इडेंटिफाई वेदर फॉलिविंग सेंटेंसे सा सिंपल कंपाउंड और कॉंफलेक्स से बताना है तो इदर आपको चास सेंटेंसे दी हैं आप पहले तीन देख लीजिए तीनों सेंटेंसे के आगे उनके आंसर दिये हैं कौन से टाइप के है और यह चौनता वाला जो है वह कॉंप्रेक्स सेंटेंस है वह भी देख लीजिए अभी एक्टिविटी फाई है परसनल रिस्पॉंस यह वाला पुरा कोश्टिविटी आंसर यहां से यहां तक है कोश् आपको कंप्लीट करना है अभी पैसे पॉर्ड यहां से अपका स्टार्ट होगा और यहां पर एंड होगा जो भी हाड वर्ट आया है ग्लोसरी दर दी गई है उसकी आप देख लीजिए अभी कॉंप्लेक्स एक्टिविटी तो फॉस्ट ऐस सेवाए रामानुंजर हाड्ट तो फ्रेंस भी है रामा नुजन फाउंड नमबर 1729 बेरी इंट्रेस्टिंग इसका अंसर देख लिजे यहां से यहां तक है तो फ्रेंस सेकेंड है रीड रीड टेक्स्ट अनलिस्ट अचीवमेंट्स अन् होनर्स ओफ रामा नुजन अच्छ रिसीव डिन इंग्लैंड इसकांसर देख लिजे फ्रेंस यहां इसकांसर देख लिजे यह फॉर्स्ट पॉइंट है यह फॉष्ट अचीवमेंट इस और इस वाला पॉइंट हो सकेंड़ वाला पॉइंट इस वाले पॉइंट अपका इंसके बाद यह आंसर कतम होग साथा है अब यह एक्क्तिविटी 3 है हमारी एक्क्तिविटी बेज्ट ऑन वेकॉबलरी इस फॉलिविवर्ट स्लाश फ्रे है और सेकेंड वाला जिसमें हमने फ्रेज यूज किया है देख लीजिए आप दोनों आपके आंसर है आंसर सेकेंड है तो फञेंड वोड को और एक में वर्ब जैसा दोनों वर्ड को यूज करना है तो सबसे वर्ड को हमने वर्ब जैसा भी यूज किया है एक्टिविटी फॉर है एक्टिविटी बेस्ट उन कॉंस्टेक्शल ग्रामर फॉर्स रामा नुजन वस्ट इंडियन तो गिवन आइधर ओफ दिस दिस्टिंक्शन रिर्ट इस नेगेटिव सेंटेंस तो यह दे को मैंने से लि यहां से यहां तक के अंडलाइन जो आमने किया है वह आपका आंसर रहेगा अभी हमारी एक्टिविटी फॉर है पर्सनल रिस्पॉंस ओके फ्रेंट्स यह पर्सनल रिस्पॉंस वाला देख लीचे आप इन अर्लियल देस पीपल यूज तो डाई ओफ इलनेस लाइक यहां प्लियु कि ऐध कर दोर्केष और पर अबर्सट रिकीधी हैसे इसी आप म्यूंक से यहां तक है को खरेंट्स आगी दिख्यां हमारा बारे आए तो डेख ली नियुकर्द कर देख सानें पर फ से बवर्स हैं थिन दो following sentence and state whether the following statements are active or passive voice तो आपको active है या passive voice वो आपको बताना है friends इसमें तो इदा sentences दिये हैं और active है या passive वो आपको बताना है यह sentences है 6 और उसके answers इदर दिये गए हैं ओके और आपको underline भी करना है verb उसके अंदर के तो friends second जो है हमारा change the voice in the following sentences तो जो voice है वो आपको change करनी है अगर active है तो उसको passive करना है passive है तो active करना है तो यह देख लिजी यह first वाले question का answer है यह second वाले question का answer है यह third वाले question का answer है और यह fourth वाले question का answer है आपने देख लिए friends और फ्रेंट्स ये फिफ्ट वाले कोशिन का अंसर है और ये शेक्स वाले अंसर है ओके डिख लिजी इस सारे के अंसर अभी do as directed हम करेंगे first है pick out two compound words from the lesson timetable और superhuman ये दो compound word है second है make a word pyramid of at least four words beginning with you okay you start होने चीए वो इसका अंसर देख लिजी यह है answer इसका third है give the noun form of amiable fulfilling amiability और fulfillment ये noun form है question number four है find out four hidden words from the given words miserable इसके अंदर से चार hidden word निकालने हैं तो माईजर एबल माईजरी माईजर ली और बैरली बैरली फीफ्ट है use the following word and its homophone in two separate sentences sent यह homophone है okay इस cancer है यह वाला एक homophone हो गया sent मतलब बेजना और यह वाला sent okay जिस मतलब खुजबू six reference rewrite as a negative sentence तो यह वाले sentence को आपको negative sentence में बदलना इसका answer यह है देख लीजिए और friends अभी देख लीजिए यहाँ seven rewrite the adjectives in the following sentences adjectives जो है वो लिखना आपको following sentence में underline the adjectives in the following sentence तो underline करना है तो आंसर देख लीजिए इसमें underline किया हमने यहां से यहां तक जो भी आया है underline कर दिया है एट है say whether the statements is simple compound or complex आपको बताना है जो आपका sentence है वो simple है यह compound है यह complex है तो हमने बता दिया यह complex है नाहीं ने चेंज द वोईस तो यह वाले sentence की वोईस चेंज करना है सकांसर यह है और 10 है rewrite using the underline word as a verb तो यह वाले underline verb को वर्ब जैसे लिखना है सकांसर देख लीजिए discussion का हो जाएकर discuss अभी writing skill वाला part देख लेते हैं friends interview question a brilliant student from your class has won a mathematics quiz at the national level frame questions to interview him her when the school felicitates him her follow the steps given below यह जो steps है वो आपको follow करकर बनाना है इस cancer तो इस cancer देख लीजिए friends यह वाला उस cancer है यहां से start होने वाला इस cancer ओके और next page में continue होगा गिवाले questions है पूरे second third पूरा इदर 11 तक आपको दिया है goodbye तक ओके second friends हमारा summary वह आप देख लीजिए reach the first three paragraph of page 39 second a rewrite the same nothing down only important points third a rewrite the important points in your own simple language fourth a make certain that your summary is less than half the length of the original passage okay friends इस cancer देख लीजिए summary का यहां से start होगा यहां तक पूरा रहेगा और आगे यह पूरा रहेगा friends यह पूरी summary है आपकी और यहां खतम हो जाएगा यह इस अमरी सिर्फ आपकी three paragraphs की है इधर mention किया है three paragraphs की summary लिखनी है ओके यहां तक खतम हो जाएगा आपका और इधर ही हमारी चैप्टर के question answers खतम हो गए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करना अभी मैं मिलोंगा आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइ ठैक्स वाचिंग दिस वीडियो